Hello friends, welcome to my channel. और हम sociology से जो है आपके UP PGT teacher UGC NET के लिए या अदर असिस्टेंट प्रोफेसर या कोई भी एग्ज़ाम है आपका sociology से, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कर रहे हैं। तो अब हम जो है कमज़ोर वर्ग कर रहे हैं। सामाजिक आर्थिक मानदंडों के आधार पर अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जातियों, जनजातियों, ठीक है, पिछड़े वर्ग, लघु सीमांत कृषकों, भूमिहीन मजदूर, बंधुआ मजदूर, परंपरागत कारीगर को कमजोर वर्ग के अंतर्गत माना गया है। ठीक है, इस दृष्टि से देश की लगभग आधी आबादी इसी श्रेणी में आती है। फिर है जनजाति। जनजाति क्या है देख लेते हैं। जाति की भांति ही जनजाति भारतीय सामाजिक संरचना का एक महत्वपूर्ण घटक है। ठीक है, डी एन मजुमदार ने ईस्टर्न एंथ्रोपोलॉजिस्ट सितंबर 1958 में लिखते हैं कि जनजाति एक ऐसा सामाजिक समूह है, तो ये एक तरीके से कोटेशन भी बन सकती है, इसको अच्छे से रीड कर लीजिएगा कि जनजाति एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसका एक भौगोलिक क्षेत्र होता है, ठीक है, जो अंतर्विवाही है, जिसमें कार्यों का विशेषीकरण नहीं होता, जो जनजातीय अधिकारियों द्वारा शासित होता है, जिसकी एक भाषा बोली होती है, जो अन्य जनजातियों या जातियों से सामाजिक दूरी को स्वीकार करता है, जो अपनी जनजातीय परंपराओं, विश्वासों, प्रथाओं को मानता है और जातीय क्षेत्रीय एकीकरण की एकरूपता के प्रति जागरूक होता है। तो ये आपके डी एन मजुमदार की जो है कहा है। फिर आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में संविधान अज्जा आदेश 1950 में अनुसूचित जनजातियों की संख्या सात सात सौ सतहत्तर यानी सेवन फोर फोर बताई है और 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या आप देख सकते हैं, जिसमें जनजातीय आबादी इतनी है जो कि कुल आबादी का 8.61 प्रतिशत है। 21 राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में 90 जिलों में जनजातीय आबादी कुल आबादी के 50 प्रतिशत से अधिक है। तो 25 प्रतिशत से अधिक एवं 25 प्रतिशत से कम जनजातीय आबादी वाले जिलों की संख्या बासठ है। तो ये आप देख सकते हैं कब की है, 2011 जनगणना के अनुसार। अगला हम पढ़ते हैं अनुसूचित जनजातियाँ। अनुसूचित जनजाति सॉरी अनुसूचित जातियाँ। अनुसूचित जाति शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम 1935 में साइमन कमीशन द्वारा किया गया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार आदिकालीन भारत में इन्हें भग्न पुरुष या बाहरी जाति माना जाता था। ब्रिटिश लोग द्वारा इन्हें दलित वर्ग कहा जाता था। उन्नीस सौ इकतीस की जनगणना में जनगणना में उन्हें बाहरी जाति के रूप में संबोधित किया है और महात्मा गांधी ने इन्हें हरिजन के नाम से बुलाया है। इम्पॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है महात्मा गांधी ने अनु आपकी जो जनजाति है ये अनुसूचित जाति को क्या कहकर पुकारा है? हरिजन, ठीक है। और जो आपके बाहरी जाति किसने कहा है? ठीक है, दलित वर्ग किसने माना है? तो ऐसे पूछा जा सकता है, ठीक है। सन 1935 में विधान में इन वंचित दलितों लोगों को कुछ विशेष सुविधाएँ प्रदान करने के लिए एक अनुसूचित निर्मित की गई। इसी अनुसूची के आधार पर वैधानिक परिप्रेक्ष्य के लिए अनुसूचित जाति यानी शेड्यूल कास्ट एससी अवधारणा को काम में लिया जाने लगा। अनुच्छेद, संविधान का अनुच्छेद 341 में यह प्रावधान है कि राष्ट्रपति किसी भी राज्य संघ राज्य क्षेत्र के संबंध में उन जातियों, मूल वंशों, जनजातियों अथवा जातियों, मूल वंशों, जनजातियों के भागों या उनके समूह को निर्दिष्ट कर सकता है। इन्हें संविधान में प्रयोजनों के लिए यथोचित उस राज्य या संघ क्षेत्र से संबंध अनुसूचित जातियां समझा जा सकता है, ठीक है। तो ये अधिकार है 341 के अनुसार कोई भी मतलब जो राष्ट्रपति है वो कह सकता है कि ये जो जाति है ये आपकी एससी में आएगी, ठीक है। इसी प्रकार अनुच्छेद 342 में प्रावधान है कि किसी राज्य या संघ राज्य क्षेत्र के संबंध में उन जात जनजातियों, जातियों, समुदायों अथवा जनजाति या जनजाति समुदाय के भागों समूहों को विनिर्दिष्ट करेगा जिन्हें संविधान के प्रयोजनों के यथास्थिति उस राज्य या संघ क्षेत्र के संबंध में अनुसूचित जनजाति समझा जाएगा। इन प्रावधानों के अनुसार अनुसूचित जातियों या अनुसूचित जनजातियों की सूची को प्रत्येक राज्य संघ राज्य क्षेत्र के लिए अनुसूचित किया गया है। यह केवल संबंधित राज्य संघ राज्य क्षेत्र के क्षेत्राधिकार में ही मान्य है, उससे बाहर नहीं होगा। अगला देख लेते हैं कि भारत के संविधान की धारा 341 के तहत भारत सरकार द्वारा प्रत्येक राज्य एवं संघ राज्य के लिए अनुसूचित जातियों को अधिसूचित किया गया है, ठीक है। और भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या का 16.6 प्रतिशत अनुसूचित जातियों की आबादी है। संविधान में अनुसूचित जाति आदेश 1950 में कुल ग्यारह जीरो आठ अनुसूचित जातियाँ थी और कुल उनतीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों सहित निवास करती थी। आगे देख लेते हैं, तो नेक्स्ट हम वीडियो में करेंगे। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए।